हेलो दोस्तों, मैं Bishan Dutt tips only win से। आज हम बात करेंगे दोस्तों दिल्ली races की। और काफ़ी लेट हो गया यार मैं, क्योंकि रात में एक छोटा सा फंक्शन था कहीं पे। और 27 तारीख की रेस है दोस्तों, टोटल 6 रेस हैं, काफ़ी छोटा कार्ड लग रहा है। और पहली रेस 2 बजे है और आखिरी रेस 4:30 बजे। मेन इवेंट है नॉर्थ इंडिया 2000 गिनीज है। तो पहली रेस में आ जाते हैं दोस्तों, 1000 मीटर क्लास 5 की रेस है यार। शॉर्ट सिलेक्शन में मैं पिक करके चलूँगा इसमें 2 नंबर मिडनाइट हॉक, क्लास 4 का घोड़ा है यार। और लास्ट टाइम इंसिडेंट हुआ था, प्लेस बॉल लगी थी राकेश के नीचे, और इस बार ये अमन बैठ गया है और हो सकता है कि घोड़े पे ज़्यादा मेहनत करनी भी ना पड़े अमन को, और गेट से सही निकले और घोड़ा जीते यार। फ्रंट रनर है एक तरीके से और पहले के रन अच्छे हैं। और दूसरा घोड़ा इसी रेस में पिक करके चलूँगा दोस्तों, 7 नंबर मनाली SG प्रसाद। और यहाँ पे 1-2 की बैट है यार, तो देख लेना क्योंकि मनाली अच्छा परफॉर्म कर रहा है, बैक टू बैक सेकंड ही लग रहा है अंकित पाल के नीचे। और यहाँ पे इस बार ही SG प्रसाद बैठा दिया है। और आ जाते हैं दोस्तों सेकंड रेस में। सेकंड रेस 1000 मीटर क्लास 5 की है और ये भी 1-2 की बैट है यार। तो जिसे कहते हैं हर कदम पे थोड़ा सा <laughs> दिल्ली का रेस कार्ड है, तो संभल के यार। दूसरी रेस में जो मैं पिक करके चलूँगा यार, इसमें 6 नंबर है सी is my heart. और HM Akshay उम्मीद करते हैं कि मतलब ये घोड़ा जीते यार। लास्ट टाइम बहुत बैटिंग हुई थी घोड़े पे और उस्ताद जी के नीचे 8वां लगा ये घोड़ा, मतलब उस्ताद जी के साथ में 8वां लगा। उस दिन ऐसी बरसात बैठा था, 1200 मीटर का रन था और उससे ऊपर गया 1000 मीटर में बहुत बढ़िया रन था सनचेसर के साथ में, फेवरेट था बट गुड सेकंड, काफ़ी अच्छी मतलब अच्छा रन था अंकित पाल के नीचे। और दूसरा घोड़ा इसी रेस में पिक करके चलूँगा यार, 5 नंबर कॉन्क्यूरिंग बिड के सनी कुमार, देखते हैं यार कैसा रन करता है। और थर्ड रेस में आ जाते हैं दोस्तों, 1200 मीटर क्लास 3 की रेस है। इसमें मैं यार यहाँ पे 2-3 घोड़े दिख रहे हैं मुझे, बट मैं कंफ्यूज हूँ क्योंकि एक ही घोड़ा समझ आ रहा है यार। दिल्ली का सिंगल ही घोड़ा पिक करके चलूँगा, 1 नंबर हुका मोरी विवेक जी। बाकी ये घोड़े हैं यार कुछ इसमें आपको भी दिख रहे होंगे, मदर इंडिया हो गया, माई हंटर हो गया, पहला रन है, पोकर फेस था ये घोड़ा, मेरे ख्याल से मोदी जी के पास था। और फॉवियल विजन भी है, तो इसमें है यार 3-4 घोड़े हैं, बट मैं सिंगल ही यही पिक करके चलूँगा हुका मोरी। उम्मीद करते हैं एक बेटर रन दे। और 8 नंबर माइटी भी यही बनता है, यहाँ पे शूज़ चेंज हो रहे हैं। और हुका मोरी डे बेस्ट भी दे रहा है यार ये घोड़ा, मतलब बुक डे बेस्ट दे रही है। और चौथी रेस में आ जाते हैं दोस्तों, 1400 मीटर क्लास 4 की रेस है। इसमें इसमें भी सिंगल ही घोड़ा पिक करके चलूँगा यार, 4 number royal escort. Last time 1600 metre में इंक्वायरी ओपन हुई है, फ्रंट निकल के गुड सेकंड लगा है घोड़ा यार, जेट सुखोई के साथ में। यहाँ पे 200 मीटर शॉर्ट जाना है, तो उम्मीद करते हैं एक बेटर रन दे, घोड़ा जीते। और आ जाते हैं दोस्तों, 1400 मीटर की रेस है, the global stud North India 2000 Guineas. तो इसमें जो यार पहले एक बार टॉप हॉर्सेज ऑन फील्ड देख लेते हैं। आसु तेंजिंग कंटिन्यू अच्छा परफॉर्म कर रहा है यार घोड़ा, और मतलब यहाँ पे रंजीत सिंह बैठा दिया है, बिल्कुल चांस बनता है घोड़े का यार, और उम्मीद करते हैं एक बेटर रन दे और चांसेस हैं। 2 नंबर है ashwa yudhvir, तो यहाँ पे यश नायडू के नीचे यार उम्मीद कर सकते हैं कि घोड़ा बेटर रन दे। दिल्ली में जैसा मैंने बताया अच्छे अच्छे घोड़े थोड़े फीके हो जाते हैं यहाँ पे, बट घोड़ा ठीक है और उम्मीद कर सकते हैं। लास्ट के 2 रन थोड़े से ठीक नहीं है, क्योंकि टीएस का कुछ रहा, टीएस ऑन किए फिर टीएस ऑफ किए, तो उम्मीद कर सकते हैं कि दोबारा एक बेटर रन दे, क्योंकि टीएस ऑफ में अच्छे रन है ऊपर के सारे के सारे अगर आप देखेंगे तो। बट लास्ट रन डर्बी का था। और उसके बाद 5 नंबर बोनीता अपसेट कर सकता है दोस्तों। लास्ट टाइम ये WONDERFULL lady के साथ में ही मतलब ये मेरे ख्याल से 30, 35 या 40 पैसे की प्लेस थी इस घोड़े की, और विन 10 रुपये था, तो गेट से भी ख़राब निकला और गुड सेकंड लगा है WONDERFULL lady के साथ में। और कहीं ना कहीं पे यार ये बीट करने के चांसेस हैं इस घोड़े के, ये अपसेट कर सकता है दोस्तों यहाँ पे। और उसके बाद आ जाते हैं दोस्तों 6 नंबर WONDERFULL lady, बहुत बढ़िया फिली है यार, काफ़ी मैच्योर पैडक में मैंने देखा हुआ है तो, और रन बहुत इंप्रेसिव हैं सारे के सारे यार। कंटिन्यू अगर आप देखोगे 2 बारी बस फेवरेट होके सेकंड, और हर बारी ऑलमोस्ट फेवरेट ही है घोड़ा। तो उम्मीद करते हैं यहाँ पे यार आकाश राजपूत के नीचे ये घोड़ा 2000 गिनीज भी ले जाए, दिल्ली का लोकल चैलेंजर है। तो इसमें जो मेरा फाइनल पिक रहेगा दोस्तों, 7 number wonderful lady Akash Rajput और 2 नंबर ashwa yudhvir यश नायडू। ठीक है दोस्तों, दोनों अपने स्ट्रॉन्ग कनेक्शन में बैठे हैं। <clears throat> तो लास्ट रेस में आ जाते हैं, छठी रेस है 1100 मीटर की क्लास 2 की। इसमें जो मेरा पिक रहेगा दोस्तों 2 नंबर काया NS Rathore. उम्मीद करते हैं यार ये घोड़ा मतलब इसके नीचे जीते, नरेंद्र एस राठौर के नीचे। कुछ जॉकी रुके हुए हैं, मेरे ख्याल से ये भी रुका हुआ है यार, इसकी 10 रेसें पता नहीं कब होनी है। तो उम्मीद कर सकते हैं यहाँ पे एक विक्ट्री और ले ये घोड़ा। और उसके बाद दूसरा घोड़ा पिक करके चलूँगा 3 number Divit Akash Rajput. Last run बहुत बढ़िया था यार, 40 पैसे में घोड़ा जीता था 5.5 लेंथों से। और यहाँ पे क्लास डाउन कर रहे हैं और 100 मीटर शॉर्ट जाना है, बिल्कुल घोड़ा बनता है। और इसी के साथ दोस्तों all the best, best of luck. और इंजॉय करें रेस को यार। और इसके बाद मिलते हैं 28 तारीख को मैसूर की रेस है, ठीक है। मैसूर मैं पूरी कोशिश करूंगा जितनी जल्दी हो सके मैसूर अपडेट कर दूं, ठीक है भाइयों। बाय, टेक केयर यार।